Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, this is lecture number 31 of MCQs on uh, Indian Freedom Struggle. और इस लेक्चर के अंदर हम ट्वेंटी MCQs uh, को कवर अप करेंगे। ओके, सो इम्पॉर्टेंट लेक्चर रहेगा एंड लास्ट डे रिविजन्स चल हैं, तो कोशिश करेंगे जितना हो सके वीडियो देखते देखते ही चीज़ों को दिमाग के अंदर बिठा लें। ठीक है, कई क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो सिंगल वर्ड आंसर्स हैं, जिनके फैक्चुअल आंसर्स हैं, याद करने हैं, कहीं थोड़ी सी डिटेल देखेंगे, तो अल्टीमेटली साथ साथ मेनली करना है। ठीक है, अब वो टाइम नहीं है कि आप ये सोचो कि नहीं मैं बाद में करूँगा या मैं बाद में करूँगी, वो वाला टाइम अब आपके पास नहीं है। ओके, एंड पीडीएफ फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। uh, साथ ही साथ एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स अगर आप एक्सप्लोर करना चाहो कर सकते हो। UPSC EPFO discount code है जो आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए फटाफट से पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है। एक तरफ आपको कमिटीज़ गिवन है, दूसरी तरफ आपके पास है जो मेन एजेंडा था इन कमिटीज़ का, जैसे बटलर कमिटी है, हर्टॉग है, हंटर है और मूडीमैन कमिटी रिपोर्ट है। तो आपको बताना है, मैच करना है बेसिकली यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो, हंटर इंक्वायरी कमेटी रिपोर्ट ये काफ़ी फेमस है, बटलर कमेटी भी काफ़ी फेमस है। जो थोड़ी कम फेमस है वो है हर्टॉग या हार्टॉग, बेसिकली यहाँ पर एच यू आर लिखा हुआ है, एच ए आर होना चाहिए। ओके, हार्टॉग कमेटी रिपोर्ट और मूडी मैन के बारे में बच्चों को फिर भी नहीं पता होता। हंटर कमेटी तो देखो हम जानते हैं जलियांवाला बाग वाली है, जो जलियांवाला बाग में से करके बात बनाई गई थी। तो सी का तो वन होना है, सी का अगर वन होना है तो बी और सी तो वैसे चले गए। ओके, अब अगर सी का वन होना है तो आप यहाँ पर देखोगे कि और कोई ऑप्शन सेम नहीं है, तो आप ये नहीं कह सकते कि ए और बी में कि बाकी में से कोई करेक्ट है, क्योंकि सिर्फ सी का वन है, बाकी सारे ऑप्शंस अलग-अलग हैं। बटलर कमेटी बनी थी जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनके साथ ब्रिटिश जो क्राउन है उसके रिलेशनशिप के लिए, तो ए का टू होना है बेटा, ए का टू होना है, ए का टू होना है तो ऑप्शन डी हो जाएगा। मतलब सिर्फ दो पता होने से भी इजीली आंसर हो जाता, आंसर इसका डी रहेगा। ठीक है, तो बटलर कमीशन की सबसे पहले बात करें तो 1927 में फॉर्म हुआ था। थोड़ा सा टाइमलाइन भी याद रखनी होती है क्योंकि क्रोनोलॉजी बेस्ड अगर क्वेश्चन आ जाता है तो पता होना चाहिए। ठीक है, अगर वो सिमिलरली इस क्वेश्चन को क्रोनोलॉजी के उसमें डाल देता कि इसको क्रोनोलॉजी में अरेंज करो, बटलर, हार्टॉग, हंटर, म्यूडीमैन, इसको अरेंज करो क्रोनोलॉजी में, तो फिर वो भी एक अपने आप में चैलेंज हो जाएगा ना। तो 1927 में बना था और इसका काम क्या था, जो प्रिंसली स्टेट्स हैं और जो ब्रिटिश सरकार है उसके बीच में रिलेशनशिप को एग्जामिन करने के लिए इसने जो रिकमेंडेशंस दी उनमें दो इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस थी। ठीक है, तो पैरामाउंटेसी यानी कि देखो 1858 में ब्रिटेन की सरकार ने, क्राउन ने क्या अनाउंसमेंट की थी कि जो भी प्रिंसली स्टेट्स हैं उनके ऊपर अब सरकार कब्जा नहीं करेगी, इंग्लिश कंपनी या ब्रिटिशर्स कब्जा नहीं करेंगे, और वो प्रिंसली स्टेट्स अंग्रेजों की या क्राउन की छत्र छाया के अंदर सुरक्षित रहेंगे। ठीक है, पैरामाउंटेसी को ये बेसिकली कंसेप्ट होता है। तो बटलर कमीशन ने भी बोला कि पैरामाउंटसी ब्रिटिश क्राउन की अभी भी रहेगी और क्राउन अपनी ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करेगा, ठीक है। एंड जो भी टाइम के रिक्वायरमेंट्स हैं, प्रोग्रेसिव डेवलपमेंट ज़रूरी है जो स्टेट्स की, उस सब में स्टेट्स को वो सपोर्ट करेगा। और यहाँ पर अब एक डर भी बैठने लगा था धीरे धीरे इस समय तक नाइनटीन ट्वेंटीज़ के पीरियड में, क्योंकि इंक्रीज्ड डिमांड बढ़ रही थी इंडिपेंडेंस की, डोमिनियन स्टेटस की, फिर आने वाले समय में पूर्ण स्वराज की भी आएगी। तो प्रिंसली स्टेट्स बड़ा घबराने लग गई थी कि अगर फ्यूचर में कभी अंग्रेज हिंदुस्तान को छोड़ करके गए तो वो इन प्रिंसली स्टेट्स का क्या होगा, ठीक है, उन प्रिंसली स्टेट्स का क्या होगा, वो क्या एक इंडिपेंडेंट इंडिया के पास चली जाएंगी और उनकी जो रूल है वो ख़त्म हो जाएगा। तो स्टेट्स को बताया गया कि देखो जी, आपको किसी भी सरकार को नहीं सौंपा जाएगा, ठीक है, जो भी इंडियन लेजिस्लेचर को रिस्पॉन्सिबल होंगी उसको आपको नहीं दिया जाएगा, आपका कंसेंट होगा तो आपको हम यूनियन ऑफ इंडिया के साथ ज्वाइन करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो ये एक कंसर्न भी बटलर कमीशन ने इन स्टेट्स, प्रिंसली स्टेट्स का फुलफिल किया। हार्टॉग कमेटी ये बनी थी 1929 में, क्रोनोलॉजी मैं आपको कह रहा हूँ याद रखनी है। और ये बेसिकली एजुकेशन रिलेटेड एक कमेटी थी। इसकी मेन रिकमेंडेशंस क्या थी, पहले तो इसने बोला कि प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर एम्फेसिस डाला कि यार प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि अल्टीमेटली प्राइमरी एजुकेशन में एक बेस जो है वो बच्चे का फॉर्म हो रहा है, ठीक है, और उसके आने वाले पीरियड की जो एजुकेशन है वो कैसी रहेगी वो प्राइमरी एजुकेशन से पता चलेगा। बट इन्होंने ये भी बोला कि प्राइमरी एजुकेशन जो है वो प्रोविंसेस अपने आप देखेंगी, उसमें हेस्टी एक्सपेंशन या कंपल्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब इन्होंने प्राइमरी एजुकेशन की इंपॉर्टेंस को तो बोला, लेकिन उसको एक्सपैंड करने का या उसको बढ़ाने का हिंदुस्तान में वो इन्होंने कोई बात नहीं की। फिर कहते हैं जी जो प्राइमरी एजुकेशन में अच्छा परफॉर्म करेंगे, जो डिजर्विंग स्टूडेंट्स होंगे, सिर्फ उन्हीं को हाई स्कूल में भेजा जाए, यानी कि प्राइमरी एजुकेशन में अच्छा परफॉर्म करने वाले बच्चों को हाई स्कूल में भेजा जाए, इंटरमीडिएट स्टेज या हाई स्कूल जिसको आप कहते हो। जो एवरेज स्टूडेंट है, जो पढ़ाई में इतने अच्छे नहीं है, उनको आप डाइवर्ट कर दोगे वोकेशनल Courses में, यानी कि एट्थ क्लास के बाद जो तो अच्छा है पढ़ाई में उसको आप आगे पढ़ाई कराओ, जो पढ़ाई में थोड़ा कमज़ोर है उसको आप वोकेशनल Courses के अंदर डाल दो, ठीक है। और अगर आप यूनिवर्सिटी एजुकेशन के अंदर भी इंप्रूवमेंट चाहते हो तो इस हार्टॉग कमेटी ने क्या बोला कि एडमिशंस को थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करो, ठीक है, ये नहीं है कि हर किसी को एडमिशन दिए जा रहे हो। तो कॉम्पिटिटिव बेस्ड एग्जामिनेशंस का क्राइटेरिया भी एक तरीके से हार्टॉग कमेटी ने जो है एनकरेज किया था। तो ये इसकी तीन मेन रिकमेंडेशंस थी, याद रखनी है, रिकमेंडेशंस के ऊपर भी क्वेश्चन आ जाता है। हंटर कमेटी ऑफ इंक्वायरी, तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे जब आपका जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ, एडविन मॉन्टेग्यू, ठीक है, और इन्होंने एक कमेटी ऑफ इंक्वायरी फॉर्म की जिसका काम था कि वो जलियांवाला बाग मैसेकर को भी इन्वेस्टिगेट करेगी। 14 अक्टूबर 1919 को ये कमेटी बनाई गई थी और इस कमेटी का ऑफिशियल नाम था डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी। ये नाम याद रखना है। जैसे वो रॉयलेट एक्ट के केस में हमने क्वेश्चन देखा था ना कि which among the following was officially known as Rowlatt Act या ऐसा कुछ क्वेश्चन वो पूछ सकता है। तो डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी थी। इसको हंटर कमेटी या हंटर कमीशन इसलिए बोला जाता था क्योंकि इसके चेयरमैन का नाम था लॉर्ड विलियम हंटर। ठीक है, ये स्कॉटलैंड के सॉलिसिटर जनरल रह चुके थे और College of Justice in Scotland के सेनेटर थे। बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इनकी ये क्या पोस्ट वगैरह हेल्ड करते थे, कोई नहीं पूछने वाला। पर्पस क्या था कमीशन का कि जो भी डिस्टर्बेंस हुई थी उस पीरियड में बॉम्बे में, दिल्ली में, पंजाब में, उसको इन्वेस्टिगेट करे क्या कारण था उन डिस्टर्बेंसेस का और क्या मेजर्स लिए गए थे उन डिस्टर्बेंसेस को हैंडल करने में। इस कमेटी के अंदर इंडियन रिप्रेजेंटेटिव्स भी थे, तीन इंडियंस थे इसके मेंबर। उसमें जो नाम है याद रख लेना, कई बार इस तरह के उल्टे सीधे सवाल वो पूछ लेता है कि कौन कौन था। तो एक तो थे श्री सर चिमनलाल हरिलाल सेतलवद, ठीक है, ये वाइस चांसलर थे बॉम्बे यूनिवर्सिटी के और बॉम्बे हाई कोर्ट में एडवोकेट थे। उसके बाद थे दूसरे नंबर पर पंडित जगत नारायण, ये थे लॉयर और मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल भी थे यूनाइटेड प्रोविंसेस में। फिर थे जी आपके सरदार साहिबजादा सुल्तान अहमद खान, ये ग्वालियर के लॉयर थे। तो ये तीन मेंबर्स भी थे इस कमेटी के अंदर प्रेजेंट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है बेसिकली आइडेंटिटी बेस्ड क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको कुछ ट्रेड्स गिवन है कि 18 साल में ग्रेजुएशन हुआ, ठीक है, उसके बाद प्रोफेसर बने और एसोसिएट एडिटर भी थे सुधारक नाम के एक न्यूज़पेपर के 20 की एज में। सार्वजनिक सभा के सेक्रेटरी भी रह चुके थे और प्रोविंशियल कॉन्फ्रेंस के नेशनल कांग्रेस के भी सेक्रेटरी बने। उसके बाद leading witness before an important royal commission at 31, provincial legislator at 34, imperial legislator at 36, president of Indian National Congress at 39, a patriot whom Mahatma Gandhi himself regarded as his master. ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। बाकी जो है वो तो काफ़ी ज़्यादा डिटेलिंग के अंदर है, तो वो तो अगर आपने बंदे के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ा हो तो जाकर के आंसर कर सकते हो। बट यूपीएससी ने परेशान करने के लिए इतनी लंबी चौड़ी लाइनें लिखी हैं और लास्ट की लाइन में यूपीएससी ने सबसे बड़ी हिंट दी है, a patriot whom Mahatma Gandhi himself regarded as his master, political guru जिसको महात्मा गांधी कंसीडर करते थे। मेरे को बाकी का नहीं भी आता ना, सिर्फ इस एक लाइन से अगर मैं हिस्ट्री पढ़ी है, मैंने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की तैयारी की है एग्जाम में के लिए, तो मैं आंसर कर सकता हूँ इसको। आंसर होगा option C Gopal Krishna Gokhale, because Gopal Krishna Gokhale is regarded as the political guru of Mahatma Gandhi. Okay, Next question, match the following का क्वेश्चन है। अगेन, अ, आपको कुछ यहाँ पर, अ, जो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स या रेवोल्यूशनरी एक्ट्स थे वो गिवन है और साथ में फिर, अ, जो लीडर्स एसोसिएटेड हैं वो गिवन है, ठीक है। चित-, Chittagong armoury raid, Kakori conspiracy, Lahore conspiracy, Ghadar party. तो देखो चित्तगांव आर्मरी रेड एक मूवी भी आई थी अभिषेक बच्चन की, खेले हम जी जान से, मूवी देखी है तो, अ, देखना ज़रूर उस मूवी को, अच्छी मूवी है वैसे, बहुत ज़्यादा कोई फेमस हिट मूवी नहीं हुई है। तो ये जो था आर्मरी रेड, ये किसने लीड की थी? सूर्य सेन ने लीड की थी, ठीक है, जिसमें प्रीतिलता वगैरह सब इनके, अ, साथी थे। सूर्य सेन, तो ए का तो 3 होना है, ए का 3 होना है तो बी और डी तो एलिमिनेट हो गए। अब ए का 3 होना है अगर, तो बी का डेफिनेटली 4 होना है, क्योंकि दोनों ऑप्शंस में बी का 4 है, ठीक है। यानी कि काकोरी कॉन्स्पिरेसी के साथ रामप्रसाद बिस्मिल आ जाएंगे, ठीक है। फिर रामप्रसाद बिस्मिल, अ, इसके बाद उनको अरेस्ट कर लिया गया था और फांसी भी हो गई थी काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस के बाद। And then there is Lahore conspiracy and Ghadar party, ठीक है जी। सो, अ, यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? देखो गदर पार्टी के साथ तो लाला हरदयाल एसोसिएटेड है, हमने पहले भी देखा है, तो डी का 5 होना चाहिए। डी का 5 होगा तो आंसर यहाँ पर, अ, अ, डी का 1 होगा, सॉरी डी का 1 होगा तो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। तो डी का अगर 1 हो गया तो लाहौर कॉन्स्पिरेसी के साथ ऑटोमेटिकली आपके कौन एसोसिएट हो गए? जतिन दास, ओके। तो this will be the right answer. Lahore conspiracy case को, अ, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो। Next question, M C Setalvad, B N Rao and Alladi Krishnaswamy Ayyar were distinguished members of the option A Swaraj Party, All India National Liberation Liberal Federation, Madras Labour Union या सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी। किसके ये डिस्टिंग्विश्ड मेंबर थे? ओके, तो ये तीनों आपको मेंबर्स मिलेंगे सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के अंदर। काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी में से काफी बार क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जा चुका है। तो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के बारे में देखते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले, अ, जो एक लिबरल लीडर थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, इन्होंने ये सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की फाउंडेशन की थी 1905 में with the help of M G Ranade. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके ऊपर भी वो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है कि गोपाल कृष्ण गोखले ने ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की फाउंडेशन की थी ये किसकी हेल्प से की थी। In one of the exams even this question was asked कि किसकी हेल्प से की थी, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है। मेन एम क्या था सोसाइटी का कि, अ, देश के अंदर ऐसे यूथ को प्रिपेयर किया जा सके जो देश की सेवा के लिए काम करें, ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स से लोगों की डेवलपमेंट, लोगों के इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए काम करें। तो एक तरीके से सेल्फलेस वर्कर्स को यहाँ पर एनकरेज करा जा रहा था जो कंट्री के कॉज के लिए in a religious spirit they will be working. 1911 में, अ, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी में हितावदा करके, अ, इन्होंने एक पब्लिकेशन भी शुरू किया।
जिसमें इस सोसाइटी के व्यूज़ को पब्लिश किया जाता था। पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के अंदर ये सोसाइटी पार्टिसिपेशन नहीं रखती थी, आईएनसी की तरह नहीं था, पॉलिटिकल नहीं था, इसका मेन काम था सर्विस टू द पीपल। और गोखले की डेथ के बाद, जी के गोखले की डेथ के बाद श्रीनिवासा शास्त्री जो है वो इसके प्रेसिडेंट बने। ठीक है, तो जो क्वेश्चन में यहाँ पर आपके मेंबर्स गिवन है, M C Setalvad, B N Rao और अलादी कृष्ण अय्यर, ये भी सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी इनके अंदर एक कॉमन लिंक था। Fifth question, which what is the correct sequence of the uh, following events? Tilak's Home Rule League, uh, okay, uh, then is there incident uh, associated with the Gadar revolt and Mahatma Gandhi's arrival in India? तो आंसर यहाँ पर होना है, ये स्पेलिंग इसकी गलत है। ओके, आंसर होगा यहाँ पर आपका डी टू थ्री वन। ओके जी, तो इसमें देखो तिलक जो होम रूल लीग थी वो तो 1916 में हुई। जो आपका कानगा मारू इंसिडेंट था, I have very difficult problems with pronouncing this word, हमेशा से जब से मैंने पढ़ाई शुरू किया तब से मुझसे मुझे बड़ा डिफिकल्ट लगता है ये वर्ड को प्रोनाउंस करना, मेरे से निकलता ही नहीं है ये शब्द, पता नहीं क्यों। In fact I have even heard the pronunciation on Google thousands of time, but I don't know why, so I avoid taking this word. ये सितंबर 1914 में हुआ और महात्मा गांधी का जो इंडिया अराइवल था दैट वाज इन 1915। तो 14, 15 and 16, and that is why the answer over here is 2, 3 and 1. The Indian Muslims in general were not attracted to the extremist movement because जो एक्सट्रीमिस्ट्स थे उसमें इंडियन मुस्लिम्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड नहीं थे, उसका कारण क्या है? Option A influence of Sir Syed Ahmad Khan, option B anti Muslim attitude of extremist leaders, option C indifference shown to Muslim aspirations, option D extremist policy of harping on Hindu aspect. तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी। बेसिकली अगर आप एक्सट्रीमिस्ट देखते हो, जैसे आप अगर बाल गंगाधर तिलक जी को देखो, तो ये जो यूथ को एनकरेज करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए to the national cause, to the extremist cause, to the armed rebellion movement, ये जो चीज़ें यूज़ करते थे ना, वो बहुत ज़्यादा हिंदू रिलीजन को हाईलाइट करते थे। जैसे छत्रपति शिवाजी को हाईलाइट करना है, अशोका, गुप्ता एम्पायर की ग्लोरी को हाईलाइट करना है, तो उसमें कहीं ना कहीं मुस्लिम जो है उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पाते थे, and that was one of the main reason. तो आंसर यहाँ पर डी होगा। Next, which one of the following events was characterized by Montagu as preventive murder? इनमें से किस इंसिडेंट को मॉन्टेग जो इंडिया में सेक्रेटरी थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, उन्होंने इसको बोला कि यार ये तो प्रिवेंटिव मर्डर है, ठीक है। तो इसमें आंसर है आपका option B, massacre of Jallianwala Bagh. तो जलियांवाला बाग को जस्टिफाई करते हुए उन्होंने कहा कि हम तो एक इंसिडेंट को प्रिवेंट करने के लिए, ताकि किसी तरह का विद्रोह ना हो जाए, तो हमें करना पड़ा, ठीक है। तो उस तरीके से उन्होंने जनरल डायर के एक्शंस को जस्टिफाई कर दिया था।
Next question, what is the sequence of the following events? August offer, INA trial, Quit India movement, Royal India Naval ratings revolt. तो ये क्रोनोलॉजी का तो बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है यार, पूछ लेते हैं वो क्वेश्चन के अंदर। करेक्ट आंसर है यहाँ पर आपका ऑप्शन है 1324, ठीक है, 1324 होगा आपका यहाँ पर। अगस्त ऑफर आया था 1940 के अंदर, आईएनए ट्रायल जो है आपके 1945 में, क्विट इंडिया मूवमेंट आ गया 1942 में और रॉयल इंडियन नेवी रिवोल्ट आ गया 1946 में। तो सबसे पहले अगस्त आ गया, अगस्त ऑफर आ गया, उसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट आ गया दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर आईएनए ट्रायल हो गया और चौथे नंबर पर, अ, जो है आपका इंडियन नेवी का रिवोल्ट हो गया। नेक्स्ट है जी match the following, Theodore Beck Mohammedan Anglo Oriental College या अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जिसको हम बोलते हैं, सैयद अहमद खान ने फाउंडेशन इसकी की थी। Ilbert Bill Ripon, Firoz Shah Mehta INC, Badruddin Tyabji Muslim League. तो करेक्टली मैच्ड कौन सा है? देखो थियोडर बैक बिल्कुल करेक्टली मैच्ड है, ये प्रिंसिपल थे इस कॉलेज के, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के, काफ़ी लंबे समय तक एसोसिएटेड रहे इसके साथ, तो वन ठीक है। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी रिपन के टाइम पे हुई थी, टाइम एंड अगेन हम डिस्कस कर चुके हैं इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी में क्या था। Firoz Shah Mehta Indian National Congress के प्रोमिनेंट लीडर थे। बदरुद्दीन त्याबजी ये मुस्लिम लीग के साथ एसोसिएटेड नहीं थे। He was what? He was the first Muslim president of Indian National Congress. जब कांग्रेस के ऊपर ये इल्जाम लग रहे थे कि कांग्रेस जो है वो एक हिंदू, अ, एलाइट क्लास की पार्टी है, तो इस समय पे बदरुद्दीन त्याबजी को प्रेसिडेंट इलेक्ट करके एक स्ट्रॉन्ग मैसेज यहाँ पर दिया गया था। तो यहाँ पर, अ, जो, अ, इनकरेक्टली मैच्ड है, अ, दैट इज योर ऑप्शन 4। तो आपसे करेक्टली मैच पूछा गया तो आंसर डी हो जाएगा, 1 2 3। Next question, the Congress is tottering to its fall and one of my greatest ambition while in India is to assist it to a peaceful demise. Okay, किसने ये स्टेटमेंट दी कि कांग्रेस जो है वो खत्म होने की कगार पर है और मेरा एक ऐसा सपना है कि मैं कांग्रेस को खत्म होते हुए देख सकूँ? ये बोला था लॉर्ड कर्जन ने। Option B is the correct answer. Lord Curzon के टाइम पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स हुए, तो मैं यहाँ पर इसको, अ, दिखा रहा हूँ आपको ताकि आपके दिमाग में चिपक जाए। 1899 से 1905 तक ये गवर्नर जनरल रहे। पुलिस कमीशन इन्होंने अपॉइंट किया था सर एंड्रयू, अ, फ्रेजर के अंदर, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को रिव्यू करने के लिए। किसके अंडर किया था ये भी याद रखेंगे और क्रोनोलॉजी के लिए डेट भी याद रखेंगे। यूनिवर्सिटी कमीशन इन्होंने बनाया और फिर इस कमीशन की रिकमेंडेशंस के ऊपर इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट 1904 भी पास किया गया था। उसके बाद dep-, अ, department of commerce and industry की इस्टेब्लिशमेंट इन्होंने की। Calcutta corporation act, ancient monuments preservation act जिसको काफ़ी लैंडमार्क कंसीडर किया जाता है इंडियन हिस्ट्री के अंदर। उसके बाद पार्टीशन ऑफ बंगाल इनके समय में हुआ। Curzon Kitchener controversy related to Kitchener जो थे उस टाइम पर चीफ ऑफ आर्मी थे। Younghusband's mission to Tibet. Okay, so these were the incidents that took place. अभी मैं ये इंडिपेंडेंट, अ, जो ये सब हम देख रहे हैं इसकी डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। Okay, next question, When the Indian Muslim League was inducted into the interim government, Liaquat Ali Khan was assigned the portfolio of. तो इंटरिम गवर्नमेंट जब बनी थी तो उसमें मुस्लिम लीग की भी रिप्रेजेंटेशन थी, तो लियाकत अली खान को फाइनेंस मिनिस्ट्री दी गई थी। उल्टा ये बोलते थे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो वो जो भी प्लान बनाते थे, लियाकत अली खान उसके लिए कभी पैसे ही नहीं अप्रूव करते थे। तो लीग के जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे, जो जिनकी रिप्रेजेंटेशन थी इंटरिम गवर्नमेंट में, उनमें लियाकत अली खान थे, ये फाइनेंस के थे। अब्दुल रब निश्तार ये department of post and air head कर रहे थे। इब्राहिम इस्माइल इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स हेड किया। तो ये थोड़ा सा दिमाग में रख सकते हैं, पूछेगा तो आंसर इजीली कर दोगे। आज़ादी के समय पे महात्मा गांधी कांग्रेस वर्किंग कमेटी के मेंबर थे, कांग्रेस के मेंबर ही नहीं थे, कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे या जनरल सेक्रेटरी थे कांग्रेस के। पिछले लेक्चर में मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था जिसके अंदर ये स्टेटमेंट था कि किसने ऐसा बोला कि इंडिपेंडेंस मिलने के बाद कांग्रेस को अपने आप को ख़त्म कर देना चाहिए, लोग डिसाइड करेंगे कि देश कैसे चलेगा। तो वो स्टेटमेंट दी थी महात्मा गांधी ने। तो जाहिर सी बात है महात्मा गांधी अपनी बात के ऊपर अटल रहे और वो कांग्रेस उन्होंने छोड़ दिया था। इंडिपेंडेंस के टाइम पर महात्मा गांधी कांग्रेस के मेंबर ही नहीं थे, वो तो बिजी थे कम्युनल वायलेंस को रोकने के लिए, उनके पास टाइम नहीं था कांग्रेस के पचड़ों में पड़ने का। Next, it made its proposals in May. It still wanted a united India. There was to be a federal union composed of British provinces. ये एक हम लास्ट क्लास के अंदर डिस्कस कर रखे हैं, इस, कर चुके हैं, इसीलिए मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। यूनाइटेड इंडिया पार्टीशन के बिल्कुल भी सपोर्ट में नहीं था। कैबिनेट मिशन, आंसर डी हो जाएगा। कैबिनेट मिशन की रिकमेंडेशंस को डिटेल में हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। अगर आपको इन लेक्चर्स का कंप्लीट फायदा लेना है ना, तो ये थर्टी फर्स्ट वीडियो है, ठीक है। अभी आपके पास दस ग्यारह दिन बचे हैं, तो जितनी हो सके ये हिस्ट्री की सारी वीडियोस देख दो, तभी अल्टीमेट फायदा होगा। Fourteenth question, Indian nationalist leader looked upon a war between Germany and Britain as a good God-sent opportunity which would enable Indians to exploit the situation to their advantage. तो किस इंडियन नेशनलिस्ट लीडर को लगा कि ये जो जर्मनी और ब्रिटेन के बीच में लड़ाई चल रही है ना, वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जो ये लड़ाई चल रही है, ये हिंदुस्तान के लिए भगवान की दी हुई एक अपॉर्चुनिटी है और हिंदुस्तानियों को इस अपॉर्चुनिटी को यूज करना चाहिए आज़ादी ले लेने के लिए, ठीक है, क्योंकि ब्रिटिशर्स बिजी हैं लड़ाई लड़ने में। ये बोला था सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने। तो सुभाष चंद्र बोस और बहुत से सोशलिस्ट ने आर्ग्यू किया कि देखो जी, ये जो वॉर हो रहा है, जो दो साइड्स के बीच में वॉर हो रहा है, ये दोनों साइड्स में से कोई भी साइड ठीक नहीं है, क्योंकि ये दोनों साइड्स जो हैं ये इंपीरियलिस्ट माइंडसेट के साथ लड़ रही हैं। दोनों जो साइड्स हैं वो किस लिए लड़ रही हैं, वो अपनी अपनी कॉलोनी, कॉलोनियल टेरिटरीज को सेफगार्ड करने के लिए लड़ रही हैं। कोई इनमें से राम और रावण की लड़ाई नहीं है, दोनों रावण है, ठीक है, दोनों रावण है, तो हम तो किसी भी रावण को सपोर्ट नहीं करेंगे। इन्होंने बोला कि हम तो, हमने तो किसी भी रावण को सपोर्ट नहीं करना, उससे अच्छा ये है कि हम इस एडवांटेज को यूज करते हैं हिंदुस्तान की फ्रीडम के लिए, हम एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर देते हैं ऐसे टाइम पर जब ऑलरेडी ब्रिटिशर्स लड़ाई के अंदर बिजी हैं, तब हिंदुस्तान में हम भी उनके खिलाफ विद्रोह शुरू कर देते हैं अपनी आज़ादी के लिए। सुभाष चंद्र बोस।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन से कांग्रेस लीडर जो है टोटली फेवर में थे कैबिनेट मिशन प्लान के? फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रख लेंगे, option C Sardar Patel. Next question, Indian leader was dismissed by the British from the Indian civil service. Indian civil service से डिसमिस कर दिया था। एक होता है रिजाइन कर देना, एक होता है किसको डिसमिस किया गया। अब देखो सुभाष चंद्र बोस भी इंडियन सिविल सर्विसेज के मेंबर थे, लेकिन उनको उन्होंने रिजाइन किया था, उनको डिसमिस नहीं किया गया था। डिसमिस किया गया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1869 में एग्जाम दिया था, लेकिन इनके एग्जाम के ऊपर डिस्प्यूट छिड़ गया था एज के ऊपर, कि लोगों ने बोला कि ये एज गलत बता रहे हैं, ये तो एलिजिबल ही नहीं थे। मैटर कोर्ट में गया, कोर्ट में बनर्जी को क्लियर कर दिया गया, उनको वाइट चीट मिल गया, उन्होंने दोबारा एग्जाम दिया 1874 में और फिर उनको असिस्टेंट मजिस्ट्रेट बनाया गया। ओके, लेकिन बनर्जी को सून डिसमिस कर दिया गया था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के चलते हुए, तो डिसमिसल हुआ था इनका। पहले इंडियन टू क्वालिफाई आईसीएस में सत्येंद्रनाथ टैगोर है। बच्चे ना सत्येंद्रनाथ टैगोर और सुरेंद्रनाथ बनर्जी में काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। सत्येंद्रनाथ टैगोर हैं जो पहले हिंदुस्तानी थे जिन्होंने आईसीएस क्लियर किया था। Imperial preference was applied to, ये टर्म जो होता है किस लिए होता था? Special privileges on British imports in India, racial discrimination by Britishers, subordination of Indian interest to that of British, preference given to British political agents over Indian princes. यहाँ पर करेक्ट आंसर है ए। तो ट्रेड में ब्रिटिश जो इंपोर्ट होते थे ना, उनके ऊपर बहुत लो ड्यूटी लगाई जाती थी इंडिया के अंदर, ताकि उनको सस्ते दामों में हिंदुस्तान के बाजार में बेचा जा सके और वो कॉम्पिटिटिव बन जाए जो ब्रिटिश प्रोडक्ट्स हैं। तो इसीलिए ये इंपीरियल प्रेफरेंस जो है, जो इंपोर्ट्स के ऊपर बहुत कम ड्यूटी या ड्यूटी फ्री इंपोर्ट होता था ना ब्रिटेन से इंडिया में, उसके लिए ये टर्म यूज होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन है। असर्शन में है Lord Linlithgow described August movement of 1942 as the most serious rebellion since Sepoy mutiny, जो आपकी 1857 की म्यूटिनी थी। नीचे रीजन में है कि इसका रीजन था कि क्यों लिनलिथगो ने इसको ऐसे बोला, बिकॉज मैसिव जो है पेजेंट्री ने रिवोल्ट कर दिया था डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए, दोनों ए और आर सही है, असर्शन और रीजनिंग दोनों सही है और आर ए की बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। इसीलिए अगस्त मूवमेंट को इतना रिबेलियस लिनलिथगो ने बोला, क्योंकि जगह जगह पर लोग जो हैं वो इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट्स फॉर्म करनी शुरू कर रहे थे। Nineteenth question, first venture of Gandhi ji in all India politics. बहुत ईजी क्वेश्चन है। मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पर इसलिए रखा है क्योंकि मैं आपके साथ इस चंपारण मूवमेंट की डिटेल डिस्कस करना चाहता था। ठीक है, आंसर सी होगा। चंपारण सत्याग्रह या जिसको first civil disobedience movement in India भी बोला जाता है। तो गांधी जी को राजकुमार शुक्ला नाम के एक पर्सन ने रिक्वेस्ट की थी कि वो उनके गांव में आए और उनकी प्रॉब्लम्स का कुछ सोल्यूशन निकालें चंपारण बिहार के अंदर, जहां पर इंडिगो प्लांटर्स जो है वो फार्मर्स का एक तरीके से हरासमेंट कर रहे थे। तो ये जो प्लांटर्स थे ज़्यादातर सारे यूरोपियंस थे और ये वहाँ पे किसानों को फोर्स कर रहे थे कि वो अपने लैंड के एटलीस्ट 320 एरिया के अंदर इंडिगो ग्रो करें। और इस सिस्टम को बोला जाता था तिनकथिया सिस्टम, ठीक है। जितना भी साइज लैंड का है उसका थ्री बाई ट्वेंटी पे वो इंडिगो ग्रो करें। अब हुआ क्या, नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक जर्मन सिंथेटिक डाइज आ गई थी और इन्होंने दुनिया में इंडिगो को रिप्लेस करना शुरू कर दिया था। तो यूरोपियन प्लांटर्स को लगा कि यार हमारे प्रॉफिट कम हो रहे हैं, हमें तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना है। तो उन्होंने हाई रेंट डिमांड करने शुरू कर दिए पेजेंट से और इलीगली उनसे पैसा हड़पने की कोशिश करते रहते थे ताकि वो अपने प्रॉफिट को कवर कर सकें। यूरोपियंस पेजेंट्स चाहते थे कि वो दूसरी क्रॉप पे शिफ्ट करें, बट प्लांटर्स वो भी नहीं करने दे रहे थे और वो अगर कोई करना चाहता था तो उसके लिए उसको हाई सम ऑफ मनी जो है वो प्लांटर को देना पड़ता था। साथ ही साथ पेजेंट्स जो उनका प्रोड्यूस था वो भी मार्केट रेट पे नहीं बेच पाते थे, यूरोपियंस जो रेट फिक्स करते थे उसी पे उनको बेचना पड़ता था जो काफ़ी लो होता था। तो गांधी जी चंपारण पहुंचे और चंपारण में उनके साथ साथ राजेंद्र प्रसाद, मजरूल हक, महादेव देसाई, नरहरि पारेख, जेबी कृपलानी ये सब भी पहुंचे। और जैसे ही महात्मा गांधी वहां पर पहुंचे तो वहां की जो लोकल अथॉरिटीज थी उन्होंने गांधी जी को रेलवे स्टेशन पे ही पकड़ लिया। उन्होंने बोला कि आप वापस चले जाओ, हम नहीं चाहते कि आप यहाँ पर रहो। ये जो नाम है ना जितने की गांधी जी को किन किन ने ज्वाइन किया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो डायरेक्टली पेपर में पूछता। तो गांधी जी को उन्होंने बोला कि आप जाओ, गांधी जी ने कहा मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है, आपने मुझे जो सजा देनी है दे दो, मैं नहीं जाऊंगा। तो जेल में भी ले गए उनको, लेकिन गांधी जी का सपोर्ट इतना मैसिव था कि अल्टीमेटली अथॉरिटीज को उनको छोड़ना पड़ा, ठीक है। और उन्होंने गांधी जी को परमिट दे दिया कि आप जाकर के इंक्वायरी कर सकते हो। ये सब देखते हुए सरकार ने एक कमेटी बनाई और उस कमेटी में उन्होंने गांधी जी को भी मेंबर बनाया। गांधी जी ने जितने भी मेंबर थे कमेटी के अंदर उनको कन्विंस कर लिया कि ये जो तीन कथिया सिस्टम है इसको एबॉलिश कर देना चाहिए और जो किसान है उनको कंपनसेशन मिलना चाहिए जो इलीगली पैसा प्लांटर्स ने हड़पा है। अब गांधी जी बड़े क्लेवर थे इन चीज़ों में, उनको पता था कि नेगोशिएशन के अंदर गिव एंड टेक चलता है, मैं सिर्फ डिमांड रखता रहूं और मैं कुछ देने को तैयार ना हूं तो मेरी बातें कोई नहीं मानेगा। तो यहाँ पर भी वो देने को तैयार थे, उन्होंने कॉम्प्रोमाइज करा, उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, अगर हमें सौ रुपये का कंपनसेशन, जो सौ रुपये इन्होंने जाली तरीके से हमसे हड़पे हैं हमारे किसानों से, उसका सिर्फ पच्चीस परसेंट दे दें, ठीक है, सिर्फ पच्चीस परसेंट कंपनसेट कर दो, ठीक है। तो गांधी जी एक बड़ा व्यू देख रहे थे ना कि देखो एक तो लॉन्ग टर्म के लिए तिनकथिया सिस्टम खत्म हो गया, दूसरा अगर मैं जिद पे अड़ जाऊंगा कि सारे पैसे कंपनसेट करो तो कुछ भी नहीं मिलेगा, कम से कम पच्चीस परसेंट तो दिलवाऊं इनको। और अगले दस सालों में आफ्टर चंपारण सत्याग्रह धीरे धीरे सारे प्लांटर्स ने ये एरिया छोड़ दिया। तो गांधी जी एक तरीके से जो पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था इंडिया में वो जीत गए। चंपारण सत्याग्रह के साथ और भी कुछ लीडर्स एसोसिएटेड थे जिसमें ब्रजी किशोर प्रसाद, अनुग्रह नारायण, रामनवमी प्रसाद और शंभूशरण वर्मा आते हैं। लेकिन जो पिछले हमने नाम देखे ना पिछली स्लाइड में, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो याद करना।
Next question again match the following. एक साइड पे पब्लिकेशन है, दूसरी साइड पे नेम गिवन है। Shyamaji Krishna Varma, madam Bhikaji, Annie Besant, Aurobindo Ghosh, important है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है, देखो श्यामाजी कृष्ण वर्मा का तो मैंने शायद आपको पहले भी करा चुका हूँ, इंडियन सोशियोलॉजिस्ट इनका था, तो ए का टू होना है, ए का टू होना है तो बी और डी गया, ए का टू होना है तो डेफिनेटली आपका ए का टू होगा तो बी का थ्री होना ही होना है, क्योंकि दोनों ऑप्शंस में है। तो मैडम भिकाजी कामा का वंदे मातरम नहीं, बी का थ्री हो रहा है ना, हाँ मैडम भिकाजी कामा का हो गया आपका द तलवार। कुछ गड़बड़ लग रही है, आंसर देखते हैं एक बार, आंसर ए है, हाँ ठीक है, मैडम भिकाजी कामा का द तलवार हो गया, और फिर अरबिंदो घोष का था आपका वंदे मातरम, एंड एनी बेसेंट का हो गया कॉमनवील, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर ये सबसे पहले पॉइंट के अंदर ये वो नेशनलिस्ट हैं जो अब्रॉड में रहते थे और वहीं पर न्यूज़पेपर पब्लिश करते थे, उसमें इंडियन सोशलिस्ट, सोशोलॉजिस्ट आ गया, ये श्यामाजी कृष्ण वर्मा लंदन में पब्लिश करते थे। वंदे मातरम, यार कुछ गड़बड़ है, एक मिनट रुको, ये क्वेश्चन के अंदर कुछ गड़बड़ है, मेरे को वही खटक रहा था कि वंदे मातरम के साथ तो मैडम भिकाजी कामा एसोसिएटेड है, बी का थ्री इन्होंने बोला। देखो आंसर देखो, क्वेश्चन के अंदर गड़बड़ है, ये क्वेश्चन को आप छोड़ दो, ये क्वेश्चन के अंदर कन्फ्लिक्ट है, इस क्वेश्चन को आप छोड़ दो। ये क्वेश्चन दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अब या तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में छपने में जिस किताब में से लिया उसमें गड़बड़ हुई है या कोई प्रॉब्लम है, तो इस क्वेश्चन को आप छोड़ दो, अ, क्योंकि जो, अ, वंदे मातरम है ये तो मैडम कामा का है और ये आंसर बोल रहा है कि Vande Mataram was, uh, by, uh, your Aurobindo Ghosh, नहीं ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। यहाँ पर देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना। इंडियन सोशियोलॉजिस्ट लंदन में श्यामाजी कृष्ण वर्मा, वंदे मातरम पेरिस मैडम कामा, तलवार बर्लिन में वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय, गदर सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल, ठीक है। उसके अलावा, अ, एनी बेसेंट का कॉमनवील होना चाहिए और न्यू इंडिया, ये इनके दो न्यूज़पेपर्स थे। ये जब सेल्फ गवर्नमेंट की डिमांड रख रही थी 1915 के बाद से, तब ये पब्लिश करते थे इनको। Okay, so these were the quick 20 questions guys. I hope you guys enjoyed it and do share and subscribe the channel. कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till then take care and bye.